सब्सक्राइब करें मेरा चैनल सुपर टेकनोलजी लेटास्ट वीडियो के लिए बैल आइकों दवाएं वेलकाउं टू मैई चैनल सुपर टेकनोलजी मेरा नाम नाम नदीब दुल दोस्तो वट्साइब पे विदाउट सेव नबर मैसे कैसे सेंड करना है कैसे आपने प्राइबेट मीडिया को ग्रूप बाइ ग्रूप एंड कोंटेक्ट बाइ कोंटेक्ट लीड करना है इसके लेटर मैं आलेडी वीडियो अपलोड कर चुका हूँ दोस्तो जैसे हम वट्साइब पे सभी बैक अप क्रेड करती है उसके बाद जैसे हम वट्साइब को आने स्टॉर कर देते हैं तो बैक अप लेट नहीं होता दोस्तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपने पर्मनेंटली बैक अप को कैसे डेट करना है यह सबी देखने के लिए बने रहें यह वीड़े के end तक दोस्तो जैसे हम वट्साइब को open करती है वट्साइब को open करने के बाद राइट तॉप पे 3 dots मिलते है जैसे हम इन 3 dots पे क्लिक करते है तो उसके बाद हमारे पास यहाँ पे option आती है setting की दोस्तो setting की option को click करने के बाद first option आ रही है accounts की, second option आ रही है chats की जैसे हम यहां chats पे click करते हैं, theme पे click करके आप theme चेंज कर सकते हूं, light या dark जैसे यहाँ पे मैं अभी dark theme कर रहा हूं, दोस्तो next option आती है ball paper की, आप यहाँ पे click करके chat का ball paper भी change कर सकते हूं दोस्तो अगर आप media visibility को gallery में on करना चाते तो आपने यहाँ पे clicker के on करना है font size को select कर सकते हो language को select कर सकते हो next option हमें मिलती है chat backup की जैसे हम यहाँ chat backup पे click करते हैं तो हमारे पास यहाँ पे show होता है backup जैसे आप यहाँ पे clicker की chat का backup रख सकते हो दोस्तो आपके पास यहाँ पे last backup time show होगा and size show होगा next हमारे पास यहाँ पे option आ रही है backup to google drive जैसे हम यहाँ पे click करते हैं तो हमारे पास यहाँ पे option मिलती है never अगर आप backup disable करना चाहते हूँ only when I tap backup जब आप backup लेना चाहते हो तो आपने यहाँ पे click करना है उसके बाए डेली वीकली मंत्री दोस्तो आपने अपने accordingly यहाँ पे set कर लेना है next हमारे पास यहाँ पे google account चूज करने की option आरी है आपने यहाँ पे click करके backup के लिए google account को चूज करने next option आरी है backup over wifi और cellular data आपने अपने accordingly set कर लेना है और दोस्तो अगर आप अपना account delete करना चाहते हो जाए आप backup को permanently delete करना चाहते हो तो उसके लिए आपने क्या करना है एक तो आपने यहाँ पे backup को never कर देना है दोस्तो जैसे आप यहाँ नियावर पे click करोगे तो आपका backup इन feature के लिए disable हो जाएगा लेकिन जो पहले का backup है वो अभी भी save है उसको आपने कैसे delete करना है permanently दोस्तो आपने whatsapp को minimize करना है whatsapp को minimize करने के बाद आपने अपने phone से open करना है google drive को google drive को open करने के बाद right top पे आपके पास option आएगी email ID चूज करने की आपने उस particular email ID को चूज करना है जिसके तुरू आपने backup create किया whatsapp में email ID चूज करने के बाद आपने यहाँ left पे click करने left पे click करने के बाद आपके पास option शो होगी backups जैसी आप backup पे click रोगे तो आपके पास सभी backup शो हो जाएंगे जो भी आपके google drive में saved हैं जैसे यहाँ पे मेरे पास phone का backup है जैसी आप यहाँ पे क्लिक रोगे तो आपके पास यहो हो जाएगा कि आपके किस नंबर का backup यहाँ पे अभीलेबल है and backup को ड्लीड करने के लिए आपने three dots पे क्लिक करने three dots पे क्लिक करने के बाद आपके पास यहाँ पे two options शो होगी delete backup and turn of backup जैसे आप turn backup पे click करोगे तो यहां पे show होगा कि आप backup को WhatsApp के through भी disable कर सकते हो और अगर आप यहां से करना चाहते हो तो आप यहां पे click करके भी backup को disable कर सकते हो और अगर आप दोस्तो वेकप को delete करना चाहते हो तो आपने first option को choose करने एंड विड वाटसैप की चैट का बैकाप पर पर्मेनेंटली लिट हो जाएगा दोस्तों अगर आपकी WhatsApp या किसी other education app के लिए कोई क्वेरी है जा कोशी आशना है तो मेरी वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए मैं आपके हर कमेंट कर अप्लाई करूँगा थैंक यू फर वार्चिंग प्ली स्क्राइब में चैनल पर मोरे टेक्निक अप्डेट